आपका बहुत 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 वालकम करती हूँ आज मैं आपको कैसा उपटन बना कर दिखाऊंगी जो आपके स्किन पर आपकी तवच्छा पर जो छोटी छोटी बाल होते हैं उन्हें जड़ से खत्म कर देगा चेहरे को बहुत ज्यादा ग्लोइंग बनाएगा सिर्फ 20 डेज के अंदर ये उपटन आपके चेहरे के पर बहुत ज्यादा इफेक्टिव तरिके से काम करेगा तो इसलिए जिन लड़कों की शादी होने वाली हैं उन्हें भी इस उपटन का इस्तमाल अपने स्किन के लिए जरूर करना चाहिए तो फ्रेंट्स आईए कोई आम उपटन नहीं है जिसमें हम एक या दो इंग्रीडियन्ट का यूज करेंगे बलकि ये उपटन बनेगा 6 इंग्रीडियन्ट के साथ जो आपकी तवचा को बहुत ज्यादा अगर आपकी शादी होने वाली है तो आपको भी इस उपटन का समाल जरू करना चाहिए हम बनाएंगे इन कुछ नैचरल इंग्रीडियन्ट के साथ अपना स्पेशल उपटन तो अगर आपको वीडियो पसंद आती है अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक जरू करें अगर आप मेरे चैनल पर न्यूँ आए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें जिससे आप आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो की नॉटिफिकेशन मिस नहीं कर पाएंगे तो फ्रेंट्स इन कुछ नैच्रल इंग्रीडियन्स के साथ हम बनाएंगे अपना उब्टन जो स्किन के लिए बिल्कुल सेफ और नैच्रल इफेक्टिव होंगी तो फ्रेंट्स फर्स्ट इंग्रीडियन्ट है मुलतानी मिटी जो संटेन को दूर करके संटेन से काली हुई तवचा को रिमूव करके हमारी स्किन को सॉफ्ट बनाने में बहुत असरदार है दूसरा इंग्रीडियन्ट है राइस फ्रॉट चावल का आटा तवचा पर होने वारे काले पन को दूर कर स्किन को योथफुल बनाने के लिए इस्तमाल किया जाता है चावल के अचावल के आटे का इस्तमाल जपान और कोरिया की गल्च अपने स्किन के सभी ब्यूटी प्रॉब्लम्स को दूर करने के लिए इस्तमाल करती है इसमें पाय जाने वाला पिटीरिया येस्ट हमारी स्किन को सॉफ्ट मुलाइम करने में बहुत मदद करता है साथी ये बालों के लिए भी बहुत ज्यादा एफेक्टिव होता है हार्ड इंग्रीडियन्ट है मुलेथी पावडर फ्रेंट्सी किसी भी तरह की स्किन पर हो रहे हैं इंफ्लामेशन की प्रॉब्लम को दूर करने के लिए बेस्ट है इसलिए इस उब्टन यदि किसी भी उब्टन को इस्तमाल करने से आपकी स्किन पर रेश्यस पर जाते हैं मुलेठी का इस्तमाल करने से स्किन पर हो रहे हैं इंफ्लामेशन या रैटने स्वेलिंग की प्रॉब्लम को दूर करने के एकदम excellent ingredient है मुलेठी dark patches, dark sports को remove करके dark melasma को साफ करने के लिए भी expert है जो हमारी तवचा पर बार बार होने वाले कालेपन को दूर करने के लिए भी बहुत effective है तो हम योज़ करेंगे मुलेठी powder, आप इसे पंसार शौप से easily खरीज सकते हैं पूर्थ ingredient है आपका sundalwood powder, चंदन powder, संदरी को बढ़ाने के लिए चंदन powder बहुत ज़्यादा असरदार होता है ये भी आपको पंसार शौप से असानी से मिल जाएगा लास्ट है आपका हल्दी, हल्दी सभी तरह की multi beauty tips और उप्टन बनाने के लिए खासकर इस्तमाल की जाती है तो आप इस तरह की हल्दी अपने घर पर ले आएए और इससे उप्टन बनाएए लास्ट ingredient है आपका सरसो का तेल, mustard oil complete तरीके से उप्टन को बनाने के लिए सरसो का तेल इस्तमाल करेंगे तो सबसे पहले एक बड़ा बाउन ले, इसमें एक चमच मुलतानी मिटी, एक चमच राइस पाउडर, एक चमच मुलेथी पाउडर, एक चमच संडलवोड पाउडर और एक चमच हलदी डालकर अच्छी तरह से mix कर लीचे, mix करने की बाद आप एक बाउल ले, जब भी इस्तमाल करना हो, एक चमच अलग से बाउल में निकाले, और इसमें सरसो का तेल डालकर अच्छी तरह से mix कर ले, अब ये आपका natural उप्टन बनकर तेयार है, इस उप्ट अगर आपकी शादी होने वाली है, या फिर अगर आप ने स्किन को ग्लॉइंग करना चाहती है, अन्चाहे बालों की समस्या को दूर करना चाहती है, तो आप इसका समाल कर सकते हैं, तो आज का ये उप्टन रेमेडी आपको पसंद आए, तो इस वीडियो को लाइक जरू क करें, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो सब्सक्राइब कर लीजिए, नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक के लिए चाहते हैं, ये भी मुझे कॉमेंट्स में बता सकते हैं, तो थैंक यू सो मच फॉज वीडियो, बाई!